हेलो एवरीवन, नमस्ते। This is Neetu Joshi. Hope you are doing great and I staying fit. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सम ब्यूटीफुल और बहुत प्यारी सी hairstyles जो आप अपने curly से बालों पे बना के ऑफिस जा सकते हो और बहुत प्यारे लगने वाले हो। पहले हेयर स्टाइल के लिए बस आगे की दो जुल्फ़ें आपने छोड़ देनी है। उसके बाद जो बाकी का हेयर सेक्शन है ना, उसको अच्छे से नीटली या फिर रफली जैसा भी आपको पसंद है वैसे पीछे ले जाना। मैं यहाँ पे थोड़ा सा सीरम यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मेरे वाला आगे से थोड़े से ड्राई ड्राई दिख रहे थे, तो उसको थोड़ा अच्छा दिखाने के लिए मैं सीरम यूज़ कर रही हूँ। आप नॉर्मली भी कर सकते हो या फिर सीरम यूज़ कर सकते हो, जैसा भी आपको सही लगता है। उसके बाद आप पीछे पे एक क्लचर की हेल्प से उसको अच्छे से सिक्योर कर लीजिए, बट थोड़ा सा उसको बाउंस देकर ऐसे ना थोड़ा अच्छा लगता है। मतलब पर्सनल ओपिनियन एक बार ट्राई करके देखना, आपको डिफरेंस सामने से बहुत अच्छे से दिखेगा। एंड देन हो गया, आराम से आपकी हेयर स्टाइल बन गई। ये हेयर स्टाइल आप आराम से उस दिन पहन सकते हो ना जिस दिन आपके बाल एकदम फ्रेशली कर्ल्ड है, बहुत अच्छे से कर्ल हो रखे हैं। अगर आपको अपने कर्ल्स फ्लॉन्ट करने हैं उसके लिए ये हेयर स्टाइल मेरे हिसाब से तो एकदम परफेक्ट है, बहुत सुंदर लगती है और आपको बहुत कॉम्प्लीमेंट्स भी मिलेंगे अपने बालों की वजह से। Next hair style obviously half updo ही होने वाली है बिकॉज मेरे बाल ना मुंह पे आते मुझे पसंद नहीं है। तो उसके लिए आपको पहले तो सेंटर सेक्शन लेना है, उसके बाद बालों को तीन सेक्शन में पीछे ले जाके फोल्ड करके एक बॉबी पिन से सिक्योर कर लेना है। जैसे मैंने एक बार कर लिया, दूसरी बार भी कर रही हूँ। अभी मैं क्लचर लगा रही हूँ, उसके बाद मैं इन तीनों को एक साथ बॉबी पिन से मैं सिक्योर कर लूँगी। राउंड राउंड थोड़ा दिखना चाहिए, ऐसे कैसा लगेगा कि आपने अपनी हेयर स्टाइल में थोड़े एफर्ट डाले हैं। अगर आप उस दिन कुछ इंडियन पहन रहे हो या फिर इंडो वेस्टर्न पहन रहे हो, उसके साथ बहुत प्यारा लगेगा। या फिर थोड़ा सा मतलब ड्रेसी अगर हो रहे हो ना तो बहुत सुंदर लगने वाला है। सेम तरीके से आपको दूसरे साइड भी कर लेना है, ऐसे ही fold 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 और उसके पीछे से लगा दीजिए बॉबी पिन। बहुत प्यारे हेयर स्टाइल लगता है और सच में लगता है कि आपने कोई एफर्ट डाला है, जबकि इसमें आपको मतलब ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट लगेंगे, वो भी बहुत रेयर केसेस में। And this is how the hair style looks. पीछे से बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है, मतलब मेरे को पर्सनली तो लगती है। आपको कैसी लगी डू लेट मी नो। फिर चलते हैं अगली हेयर स्टाइल पे, जो कि हमारी फर्स्ट हेयर स्टाइल हेयर स्टाइल से सिमिलर है मतलब, बट थोड़ी सी अलग है। इसके लिए आपको अपनी जो आईब्रो जहाँ पे ख़त्म होती है ना, वहाँ पे से आपको बाल ले जाना है दोनों साइड से, अच्छे से वही नीट कर लेना, आगे से सामने से क्लीन कर लीजिए जितना आपको पसंद है। फिर हल्का सा वॉल्यूम देके पीछे पे आपको लगाना है, जैसे अच्छे से आपने वॉल्यूम कर दी, उसके बाद पीछे पे आपको क्लचर के बदले आपको लगानी है बनाना क्लिप। इससे थोड़ा सा लुक अलग आता है। और बनाना क्लिप अगर आप कलरफुल या फिर आउटफिट से मैचिंग भी कर सकते हो, काफ़ी अच्छा लगेगा। देन नेक्स्ट हेयर स्टाइल के लिए हम मूव करते हैं, जो मेरी पर्सनल फेवरेट है, मैं बहुत बना के जाती हूँ। दैट इज़ बालों को पकड़ो, दो ट्विस्ट मारो और फिर लगा दो बड़ा सा क्लचर। पोनी टेल में अगर आपके बालों में दिक्कत आती है ना, this is the perfect hair style. मतलब बहुत ऐसा लगता है पोनी होना ही है, लेंथ थोड़ी कम होती है, that can be a issue, but काफ़ी अच्छा लगता है, बिना एफर्ट की पोनी टेल हो जाती है। इसी को अगर आपको बन बनाना है तो आपने उसी को बस वो क्लचर के अराउंड घुमा लीजिए और जो एंड है उसको अच्छे से सिक्योर कर लीजिए क्लचर में ही। अगर आप चाहें तो आप एक दो पिन्स यूज़ कर सकते हैं। जितने आपको वॉल्यूम चाहिए उतने वॉल्यूम आप बना दीजिए बालों की। And there is your next hair style. अगर आप चाहें तो इसके साथ आप आगे का एरिया जो है वो स्लीक कर सकते हैं बिना कोई जुल्फे निकाले। वो भी काफ़ी प्रोफेशनल और काफ़ी प्यारा लगता है। मेरे को तो पर्सनली काफ़ी पसंद है। Next is another one of my favourite, but इसमें आपको एक दिक्कत हो सकता है कि अगर आपको पोनी मतलब रबर बैंड लगाने से दिक्कत आती है तो वो आपका इशू हो सकता है, वरना ये बहुत अच्छी लगती है। मुझे बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल फील आता है इसमें। ये बस स्पेशल ओकेजन्स के लिए, बस बाल पीछे ले जाओ और एक पोनी टेल से सिक्योर करो। आप चाहो तो उस पोनी टेल के अराउंड बाल भी लगा सकते हो, मतलब बालों से रैप कर सकते हो। Then moving on to the next hair style, इसके लिए आपको क्या करना है, जो एकदम आपके कान के पास के वाले बाल होते हैं ना, उसको ले लीजिए दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा सा। उसके बाद पीछे के जितने बाल हैं उनको पीछे एक क्लचर, स्क्रंची, रबर बैंड जिससे भी आपको सिक्योर करना है वो कर लीजिए थोड़ी देर के लिए, ऐसे बाल नहीं बना के जाने वाले हैं हम। उसके बाद जो आगे आपने दो जुल्फ़े <laughs> छोड़ी है ना, इनका कोई सेंस नहीं बना, उनको आपने साथ में मिला के एक दाढ़ी बना लेनी है। बेसिकली ऐसा नहीं करना, बट साथ में लेके एक रबर बैंड लगा लेना है। अच्छे से टाइटली आपको रबर बैंड सिक्योर करना है। मेक श्योर कि आपका जो रबर बैंड है वो बालों से मैचिंग हो ताकि वो दिखे ना। अच्छे से रबर बैंड सिक्योर करना है ताकि बाल आपके फिट रहे। एंड हो गया, बस यही हेयर स्टाइल है। ओके, आई एम किडिंग। आपको ये बाल जो है आपको उनको पकड़ के पीछे ले जाना है एंड दैट्स अबाउट इट. बस इतना सिंपल है। उसके बाद अपना जो भी क्लचर है उसको ओपन कर लीजिए and then you can flaunt your easy hair style, जो कि बहुत जल्दी बना ली है बट बहुत प्यारा लगती है। अगेन इंडो वेस्टर्न और इंडियन के साथ एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगेगी वेस्टर्न के कंपैरिजन में। अब चलो चलते हैं हमारी आखिरी हेयर स्टाइल के लिए। इसके लिए आपको साइड पार्टीशन करना है, आप मिडिल भी कर सकते हो, मतलब जैसी आपको कंफर्टेबल है। मैं साइड पार्टीशन प्रीफर करती हूँ। उसको ना थोड़ा नीट कर लीजिएगा, मेरा थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो गया था। उसके बाद आपको जिस साइड कम बाल है, मतलब जिस साइड आपने ज़्यादा पार्टीशन लिया है वो वाला जिस साइड कम है उस साइड से आपको स्टार्ट करना है बालों को गूंदना। फ्रेंच ब्रेड आपने बनानी है। इसका ट्यूटोरियल आपको यूट्यूब में बहुत सारे चैनल मिल जाएंगे, नहीं तो मैंने भी शेयर करा है, you can check it out. जो भी आपको कंफर्टेबल लगता है। अगर आपको नया चाहिए तो do let me know, I will make another one. वो करने के बाद आपको अच्छे से प्लीट्स बनाने हैं। मेक श्योर कि आप थोड़ा नीट रखो उसको, बहुत ज़्यादा मैसी भी मत रखना, बट बहुत ज़्यादा नीट रखने की भी ज़रूरत नहीं है। कर लिए तो थोड़े बहुत तो लाइन्स वगैरह दिखेंगे एंड इट लुक्स गुड. वो टेक्सचर काफ़ी अच्छा लगता है। You need to embrace your curls, remember that. Braid करने के बाद पूरा लास्ट तक ब्रेड कर लो और उसके बाद ऑब्वियसली रबर बैंड से सिक्योर कर लेना। थोड़ा सा अगर आपको बालों में वॉल्यूम चाहिए तो बालों को थोड़ा सा टीज कर लेना and that's about it. Basically आज की ये वीडियो बनाने का मेन मोटिव ये था कि आप अपने ब्यूटीफुल कर्ल्स को इम्ब्रेस कर पाओ, उनको अप्रिशिएट कर पाओ, क्योंकि हमारी ये आदत होती है, मेरी तो थी कि मैं दूसरों को देख के अपने बाल बहुत स्ट्रेट करती थी, बहुत डैमेज कर रहे हैं। You don't do it, I have got your back. Hair style हो, कुछ भी डाउट हो, do let me know in the comments down below. Hopefully किसी को पसंद आएगी। अगली वीडियो में मिलती हूँ, तब तक के लिए keep spreading love and positivity. Bye.